हेलो फ्रेंड्स आज हम आपको बताएंगे वाट्सप पर फिंगर प्रिंट लॉग कैसे लगाते हैं अगर दोस्तो आप भी वाट्सप पर फिंगर प्रिंट लॉग लगाना चाहते हैं तो दोस्तो वीडियो को लाज टक बहुच करें दोस्तो वीडियो अच्छा लगा तो ल 3. पर किलिक करने के बाद दोस्तों आपको काफी सारे option दिखते होंगे दोस्तों आपको नीचे option दिखता होगा settings का आपको दोस्तों उस पर किलिक करना है किलिक करने के बाद कुछ इस तरीके से interface होगा interface होने के बाद दोस्तों आपको accounts का option दिखता होगा दोस्तों उस पर आप से फिस होने के बाद आपको थोड़ा नेशे चला आने के बाद आपको fingerprint lock दोस्तो अप्सन देखता होगा आपको उस पर किलिक करना है किलिक करने के बाद कुछी Istrie के से open ने के बाद आपको fingerprint lock इसको दोस्तो तो enable कर देना है, enable करने के बाद आपको confirm fingerprint, अब दोस्तों आपके mobile phone में fingerprint में उंगली लगाना है, उंगली लगाने के बाद confirm fingerprint हो जाएगा दोस्तों, confirm fingerprint होने के बाद आपको दोस्तों तीन option दिखते होंगे, दोस्तों आपको पहला option दिखता होगा immediately का, जैसे ही आपने option देखता होगा after 30 minutes जैसे ही आपने बाट्सप बंद किया 30 मिनट बाद बाट्सप में लग लग जाएगा एक और option देखता होगा so contact in notification दोस्तों इसको enable कर देना enable करने के बाद miss copy पर immediately पर click कर देना है click करने के बाद अब दोस्तों बाट्सप application में देखते हैं fingerprint lock मांगता है की नहीं बाट्सप में चला जाना है बाट्सप में जाने के बाद दोस्तों fingerprint मांग रहा है fingerprint अंगली लगाना है लगाने के बाद दोस्तों आपके fingerprint lock बाट्सप में लग गया है दोस्तो वीडियो अच्छा लाइक करना चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले